हेलो फ्रेंड्स, आप देखना शुरू कर चुके हैं इस यूट्यूब चैनल का video tutorial series open journal system OJS का 3.x की वीडियो ट्यूटोरियल सीरीज है। इसके अंदर मैं आपको ओपन जर्नल सिस्टम के जो चेंजेस हैं या टेक्निकल इश्यूज हैं या होस्टिंग से रिलेटेड जो भी इश्यूज हैं या जो भी कॉन्फ़िगरेशंस हैं, प्रोग्रामेटिकली कोई चेंजेस हैं, वो मैं इस ट्यूटोरियल में मैं आपको बताता हूँ। इस सीरीज वीडियो ट्यूटोरियल सीरीज में मैं आपको बताता हूँ। इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि अपकमिंग जो भी आपके वीडियो ट्यूटोरियल सीरीज हों उसके अलर्ट्स आपको मिल सकें। वीडियो काम का लगे तो लाइक्स एंड शेयर ज़रूर करें। कोई प्रॉब्लम हो, होस्टिंग से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो, प्रोग्रामिंग से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो, शिफ्टिंग से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो या पब्लिशिंग से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो तो आप मुझे कमेंट्स करके बता सकते हैं। कोई एडवाइस हो तो कमेंट्स करके बता सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जो ओपन जर्नल सिस्टम की एक फोर्थ कमिंग इशू निकालने के लिए या फोर्थ कमिंग आर्टिकल्स की एक Plugin, या हम यूँ कह सकते हैं कि article in press multiple terms हैं, आर्टिकल inpress की अगर कोई Plugin है तो वो Plugin को कहाँ इंस्टॉल करेंगे और उसके अंदर इंस्टॉल करने के बाद किस तरीके से वो दिखेगा या हम किस तरीके से उसको सेट कर सकते हैं, वो हम इस वीडियो में मैं हमको मैं आपको दिखाऊंगा। तो first of all first of all आपको अपना कंट्रोल पैनल लॉगिन कर लेना है। कंट्रोल पैनल लॉगिन करने के बाद आपका अगर सी पैनल होगा तो सी पैनल का कंट्रोल पैनल लॉगिन करते से ही आपको ये फाइल मैनेजर दिख जाएगा। नहीं दिखता है तो फाइल आप टाइप करेंगे, फाइल मैनेजर आ जाएगा। मैं आपको जो बता रहा हूँ डायरेक्ट एडमिन कंट्रोल पैनल से बता रहा हूँ। डायरेक्ट और कोई भी दुनिया का कोई भी कंट्रोल पैनल होगा या होस्टिंग का कंट्रोल पैनल होगा उसके अंदर फाइल मैनेजर होगा ही होगा। आपको सिर्फ फाइंड आउट करना है। फाइल मैनेजर को आपको आप ओपन कर लीजिए। फाइल मैनेजर ओपन करने के बाद आपको फाइंड आउट करना है पब्लिक एचटीएमएल। मैंने public HTML open folder open कर लिया है। इसके अंदर आप फोल्डर फाइंड आउट कीजिए, PLUGINS, PLUGINS folder find out कीजिए। PLUGINS फोल्डर के अंदर आपको जाना है जेनरिक फोल्डर के अंदर। जेनरिक फोल्डर को आप ओपन कर लीजिए। जेनरिक फोल्डर को आप ओपन कर लीजिए। वहां पर आप अपलोड करने की देखिए आपको हर कंट्रोल पैनल में अपलोड करने का फंक्शन मिलेगा, चाहे वो सी पैनल हो चाहे कुछ भी हो, कोई भी कंट्रोल पैनल हो आपको अपलोड करना है, एक डायरेक्टरी अपलोड करना है। लेकिन यहाँ पर क्या अपलोड करना है, Plugin को अपलोड करना है। Plugin अपलोड करने के लिए आपको गूगल ओपन करिए, इस पे आप ये कीवर्ड टाइप करिए, ये आपको ये वेबसाइट आएगी, आपको ये वेबसाइट ओपन करना है। वेबसाइट के अंदर आप यहाँ पर आपको टिप्स एंड ट्रिक्स ट्यूटोरियल मिलेगा।
टिप्स एंड ट्रिक्स ट्यूटोरियल मिलेगा। इसकी मैं डायरेक्ट आपको जो यूआरएल है ये मैं आपको कम, डिस्क्रिप्शन में पेस्ट कर दूंगा। इस पोस्ट को ओपन करना है। पोस्ट को ओपन करने के बाद आपको एक लिंक मिलेगी, इस लिंक को आपको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करके कहीं एक जगह पे आप सेव कर लीजिए, ठीक है। मेरे पास ऑलरेडी सेव है इसलिए नहीं कर रहा हूँ। ये यूआरएल मैं आपको डिस्क्रिप्शन में पेस्ट कर दूंगा। देन उसके बाद उस फाइल को आपको वहां पर अपलोड कर देना है। मैंने उस फाइल को वहां अपलोड कर दिया, जो भी आप डाउनलोड करेंगे उसको अपलोड कर देना है। अपलोड करने के बाद आपको वो इस तरीके से दिख जाएगा। आपको क्या करना है, उसको डिकम्प्रेस कर देना है, एक्सट्रैक्ट कर देना है। मैंने एक्सट्रैक्ट किया। ये जितनी भी जो फंक्शंस मैं आपको बता रहा हूँ कंट्रोल पैनल के, ये सब में होते हैं। ये फोर्थ कमिंग आपका ये आ जाएगा, एक फोल्डर आ जाएगा फोर्थ कमिंग बन के। फिर आपको अपना OJS लॉगिन करना है। आपको अपना OJS लॉगिन करना है। OJS लॉगिन करने के बाद आप सेटिंग और वेबसाइट में चले जाइए। सेटिंग और वेबसाइट में आपको फाइंड आउट करना है PLUGINS. PLUGINS में आप जाएंगे तो आपको इंस्टॉल्ड PLUGINS में फोर्थ कमिंग आपको दिख जाएगा। फोर्थ कमिंग ये दिख रहा है, फोर्थ कमिंग किस सेक्शन में दिख रहा है, ये दिख रहा है जेनरिक Plugin में एक फोर्थ कमिंग Plugin दिख गया, ठीक है। Forthcoming, forthcoming articles plugin के अंदर इसको इनेबल कर देना है। ये ऑलरेडी इनेबल्ड दिखा रहा है, इसमें और कोई ऑप्शन नहीं आ रहा, किसी तरह का कोई ऑप्शन नहीं है। अब जस्ट आपको क्या करना है, जो आपके सबमिटेड जो आर्टिकल्स हैं या जो भी आपके इशू का जो फ्यूचर इशू में जो भी आर्टिकल्स हैं, जैसे इसके एक फ्यूचर इशू में कुछ आर्टिकल्स हैं, टेबल ऑफ कंटेंट है। ध्यान रहे कि ये फोर्थ कमिंग Plugin जो है, ये Plugin जो है वो सिर्फ उन्हीं आर्टिकल्स पे काम करती है जो फ्यूचर इशू में पब्लिश्ड हैं या आ, उन पे इशू सेलेक्टेड हो चाहे नहीं हो, या फोर्थ कमिंग इशू सेलेक्टेड है, सिर्फ उन्हीं पे। जैसे ही आप इसके इशू को पब्लिश करेंगे वो फोर्थ कमिंग से हट जाएगी, ऑटोमेटिक हट जाएगी। अब ये एक आर्टिकल है, इसको मुझे शेड्यूल फॉर पब्लिकेशन करना है। अब मैं यहाँ से या तो फ्यूचर इशू सेलेक्ट करूंगा plus as well as show as forthcoming करूंगा, शो एज फोर्थ कमिंग करूंगा। ऐसे मैं जितने भी आर्टिकल्स के साथ करता चले जाऊंगा वो फोर्थ कमिंग में शो होना शुरू हो जाएंगे। अब वो शो कहाँ होंगे, शो करने के लिए क्या करना होगा, आपका जो भी यूआरएल है, जो भी यूआरएल है उसके आपने मेन वेबसाइट ओपन कर ली, यूआरएल के लास्ट में आपको फोर्थ कमिंग लिख देना है। क्या लिख देना है? Forth coming. जैसे आप फोर्थ कमिंग लिखेंगे आपको वो फोर्थ कमिंग इशू का जो पेज है वो ओपन आ जाएगा, जिसके अंदर आ, उसकी सारी पीडीएफ फाइल आएंगी, टाइटल आएगा, ऑथर्स आएंगे, ऑथर्स के एफिलिएशन आएंगे, उनकी ओ आर सी I D आएगा, एब्स्ट्रैक्ट आएगा, पब्लिश्ड डेट आएगा, पीडीएफ आएगा, और अगर उसका कोई कॉपीराइट अटैचमेंट है तो वो भी डिस्प्ले में आएगा। जो इंफॉर्मेशन है वो डिस्प्ले में आएगी, जो नहीं है वो नहीं आएगी। और जैसा एब्स्ट्रैक्ट वहां पर डला होगा वैसा एब्स्ट्रैक्ट यहाँ पर दिखेगा। इस तरीके से ये पूरा कंप्लीट आपको इशू दिखना शुरू हो जाएगा। और जैसे ही मैं इस इशू को पब्लिश इशू करूंगा, ये मेरा फोर्थ कमिंग से गायब हो जाएगा, फोर्थ कमिंग से गायब हो जाएगा। जैसे ही मैं पब्लिश इशू करता हूँ, ये देखिए आपको फोर्थ कमिंग से वो गायब हो जाएगा, फोर्थ कमिंग इशू ब्लैंक हो जाएगा। अब मुझे वापस इस इशू को फ्यूचर इशू बनाना है, अनपब्लिश इशू, ये फ्यूचर इशू में आ गया। जो भी फ्यूचर इशू में जो भी आर्टिकल्स होंगे वो आपको फोर्थ कमिंग में दिख जाएंगे, एज वेल एज आपको जो भी पब्लिश्ड इशू हैं, जो अपकमिंग इश्यूज हैं, उन पे आपको फोर्थ कमिंग चूज करना पड़ेगा। यहाँ schedule and schedule for publication से आपको फोर्थ कमिंग इशू चूज करना पड़ेगा, तभी वो वर्क करेगा, अदरवाइज नहीं करेगा। यही वाली पब्लिश डेट वहां पर डिस्प्ले में आ रही है। इसके अंदर कोई और आपको टेम्पलेट मॉडिफिकेशन करना हो तो टेम्पलेट मॉडिफिकेशन के लिए आप ये कर सकते हैं कि आप वापस से अपना पब्लिक एचटीएमएल के अंदर कंट्रोल पैनल के फाइल मैनेजर ओपन करके पब्लिक एचटीएमएल के अंदर PLUGINS के अंदर जेनरिक के अंदर फोर्थ कमिंग के अंदर आपको टेम्पलेट फोल्डर दिखेगा। टेम्पलेट फोल्डर के अंदर कंटेंट डॉट टीपीएल करके मिलेगा। कंटेंट डॉट टीपीएल से आप उसके अंदर और कोई एचटीएमएल लेवल पे कोई मॉडिफिकेशंस करना चाहते हैं तो वो आप कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं चाहता हूं कि एक मैं एग्जांपल के लिए करके बता देता हूं कि जैसे इसका जो बैकग्राउंड कलर है वो मुझे ठीक नहीं लग रहा है, तो मैं बैकग्राउंड कलर यहाँ से कुछ और लेना चाहता हूँ। तो मैं बैकग्राउंड कलर क्या ले सकता हूँ, ये रहा बैकग्राउंड कलर, मैं इसको चेंज करता हूँ। जो भी आपको बैकग्राउंड कलर लेना हो, लाइक मेरे को ये बैकग्राउंड कलर चाहिए तो मुझे ये बैकग्राउंड कलर वहाँ पर अपडेट करना है। ये मैंने कॉपी करा और ये मेरे पास फाइल ओपन है, इसमें आपको बैकग्राउंड कलर ये दिख गया। ये जस्ट एक एग्जांपल के लिए मैंने आपको बताया है कि मैं फाइल को सेव करता हूँ। अब मेरा जो बैकग्राउंड कलर आएगा वो नया वाला आएगा, ये आ गया। मैं रिवर्ट करता हूँ।
तो इस तरीके से कोई अगर आप, अ, एच टी एम एल लेवल पे कोई चेंजेस करना चाहते हैं तो आपको इस फाइल में जाके चेंजेस करना होगा कोई डिजाइनिंग में। इसके अंदर आपका आर्टिकल का जो कवर इमेज है वो भी डिस्प्ले में आएगा, वो भी इसी के अंदर डिस्प्ले में आएगा। अभी इसमें डला हुआ नहीं है तो नहीं आ रहा है। हाँ, इसमें इसके अंदर इस वाले के अंदर प्रॉब्लम ये है कि अगर आपने इशू का फुल इशू, आ, डाला हुआ है, फुल इशू, फुल इशू डाला हुआ है तो वो इसमें नहीं दिखेगा। इशू का कवर इमेज नहीं दिखेगा। जैसे इसमें इशू का फुल पीडीएफ इशू के लिए डाला हुआ है, इशू का कवर इमेज डली हुई है, तो ये डिस्प्ले में नहीं आएगा। तो इसका एक ही, सिर्फ एक ही ड्रॉबैक है, जो भी सिर्फ आर्टिकल्स, जो अपकमिंग आर्टिकल्स हैं जो फ्यूचर इशू में पब्लिश्ड हो चुके हैं, सिर्फ वही आर्टिकल्स यहाँ पर डिस्प्ले में आएंगे विथ उनके पीडीएफ के गैलीज के साथ और एब्स्ट्रैक्ट गैलीज और ऑथर्स की एफिलिएशन ये सब के साथ। बट इशू का कोई भी डिस्क्रिप्शन वगैरह यहाँ पर डिस्प्ले में नहीं दिखाएगा। अब इस Plugin से रिलेटेड और कोई अगर कोई बदलाव हो तो आप मुझे इसके अंदर बताइएगा। OJS से रिलेटेड किसी और टाइप की Plugin को टेस्टिंग करना हो या ऑलरेडी किसी Plugin के बारे में आपको जानकारी लेना हो तो आप मुझे कमेंट्स करके बताइए, मैं उसको स्टडी करके उसको एनालिसिस करके मैं आपको उसको बताने की कोशिश करूंगा वीडियो के थ्रू। और किसी को अगर मुझसे कांटेक्ट करना चाहते हैं, वो मुझसे अगर कांटेक्ट करना चाहते हैं तो मेरी फेसबुक प्रोफाइल से आप फेसबुक मैसेंजर के थ्रू मुझसे कांटेक्ट करें। व्हाट्सएप पे मैं रिप्लाई करने की थोड़ा अवॉइड करता हूं क्योंकि उस पर कम्युनिकेशन प्रॉपर नहीं होता। प्लस फेसबुक के मैसेंजर से हम एक दूसरे से स्क्रीन भी शेयर कर सकते हैं। That's why I am asking about to call on Facebook Messenger. इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you.